Hello friends, how are you? I think all are fine. So EMRS की जो ऑफिशियल पे आंसर की आ गई है तो बहुत सारे बच्चों के यही कमेंट आ रहे थे कि मैम आपका क्या स्कोर रहा। कई सारे बच्चों ने ये कहा कि मैम नहीं बताएगी, इंग्लिश में रह गई। कईयों के यही थे कि मैम अब आपके स्कोर कितने बन गए, बहुत ही कम हो गए, क्यों नहीं बता रहे। मतलब कई तरह के अटपटे कमेंट जो आ रहे थे। तो हमने सोचा, क्योंकि देखो छुट्टियाँ हुई थी तो घर पे आए हुए थे, हमने सोचा था कि वीडियो घर पे मतलब अपने ससुराल में जाके ही मन <laughs> बनाएंगे, क्योंकि वहाँ पर ही हमारा जो क्वेश्चन पेपर है वो था। लेकिन हमने जो है मैच तो कर लिया था, क्यों? क्योंकि इसमें ओ ओ एम आर सीट को भी आप डाउनलोड कर सकते हो उसके तरीके से। लेकिन कई सारे बच्चे जो क्वेश्चंस के बारे में पूछ रहे थे कि मैम क्वेश्चंस को चैलेंज करना था, तो देखो इंग्लिश के दो क्वेश्चन थे, उनके ऊपर भाई सभी बच्चे को डाउट है, क्योंकि उन दो, एक तो आपका जो आ, शायद कौन सा था, हाँ एक लाइन अप दे रखा है उसका लास्ट वाले का, और उसका लाइन अप नहीं होना चाहिए था, उसका डिसमिस आना चाहिए था। और एक क्वेश्चन आपका था आर्टिकल वाला, क्योंकि हमारी जो पीजीटी की थी उसमें तो इन दो क्वेश्चंस पर ही बच्चों को ऑब्जेक्शन है, और वो दो क्वेश्चन मेरे बिल्कुल ठीक थे, इसलिए मैंने एट मार्क्स बताए थे। तो अब मेरे जो है उनको कट के सिक्स मार्क्स हो गए, और सिक्स और फोर थे ही गलत, तो फाइव मार्क्स मेरे इंग्लिश में बनते हैं। तो जो बच्चे ये सोच रहे थे कि भाई मैम के इंग्लिश में क्वालिफाई नहीं हो पाया, तो उनका ये डाउट क्लियर हो जाना चाहिए। इंग्लिश में अब की बार मैंने बहुत ही ज़्यादा मेहनत की थी, सब्जेक्ट को मैंने छोड़ दिया था, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश, क्योंकि पिछली बार मैं इंग्लिश की वजह से ही जो है एन वी एस में मेरा रह गया था। तो अब की बार मैंने अपना हंड्रेड परसेंट अपना इंग्लिश को दिया था, तो उसी वजह से शायद ये फाइव मार्क्स <laughs> आ पाए हैं, वरना मेरे एट मार्क्स आने थे। बट यही है क्योंकि दो क्वेश्चंस वो आंसर हैं तो रॉन्ग, पर यही पूछ रहे थे कि मैम चैलेंज करोगे या नहीं करोगे। देखो मैं तो चैलेंज नहीं, तो देखो मैं तो चैलेंज नहीं करूँगी, क्योंकि भाई वही बात है, चैलेंज वही करेगा जिसका एक दो नंबर से रह गया। और हाँ करना भी चाहिए, और बहुत सारे बच्चों ने किया भी है, तो उन्होंने कमेंट कर दिया था कि मैम हमने चैलेंज कर दिया है। तो देखो चैलेंज कर दिया है तो सभी को चैलेंज करने की ज़रूरत नहीं है, उसका फ़ायदा सभी को मिलेगा। और जो बच्चे ये पूछ रहे थे कि मैम आपका ऑल ओवर स्कोर कितना रहा, तो देखो वैसे मैंने पहले बता दिया था कि मेरा जो स्कोर है वो उससे कहीं ना कहीं ज़्यादा ही बना है, कम नहीं बना है, क्योंकि हमने जो क्वेश्चंस बिल्कुल सही थे उन्हीं को सही माना था। और हमारी I think देखो मेरे पास क्वेश्चन पेपर तो फ़िलहाल यहाँ नहीं है, तो मैंने क्वेश्चन नंबर्स का तो पता नहीं भाई किसका सही किसका गलत क्या कुछ हो पाया है, और चैलेंज किसको करना चाहिए। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन पे डाउट है तो आप, आप कमेंट सेक्शन में भेजिएगा, उसका आंसर क्या है, आंसर की के अकॉर्डिंग मैं ज़रूर, अगर मुझे कोई रिसोर्स मिला तो ज़रूर अवेलेबल करवा पाऊँगी। और टोटल जो ओवरऑल स्कोर है वो आपका क्या बना आप भी ज़रूर कमेंट में बताइएगा। तो जैसा मैंने पहले बताया था भाई जीके में मैं पूरे टेन के टेन अटैम्प्ट करके आई थी, बस मेरे फोर ही क्वेश्चन ठीक थे, तो फोर ही अब ठीक है, ठीक है। तो उसी में शायद ज़्यादा मार्क्स कट गए बस, बाकी सिलेबस ऑल ओवर ठीक ही है, ठीक है। तो मेरा जो स्कोर है वो पूरा ना नीचे ना कम, पूरा हंड्रेड बना है, ठीक है। तो इसमें किसी भी तरह का पहले मेरे 99 पॉइंट कुछ समथिंग बन रहे थे, बट अब मेरा पूरा हंड्रेड बना है नेगेटिव मार्किंग के बाद। तो देखते हैं भाई क्या कुछ हो पाता है। वैसे पॉसिबिलिटी तो पूरी है, उसके बाद जो रिज़ल्ट आएगा, फाइनल कट ऑफ आएगी, उसके बाद पता चलेगा। और जो बच्चे बहुत सारे इस चीज़ के बारे में जो ये कह रहे थे कि 104 है, 110 है, 115 है, अब कई दिन हो गए रिलैक्स हैं और official answer key आने के बाद तो किसी बच्चे का कमेंट नहीं आया है कि मैम मेरे 120 है, एक सौ उनतीस है, क्योंकि इस तरह के कमेंट कई सारे बच्चे करके बच्चों को बहुत ही ज़्यादा उनको ये हो जाता है कि पता नहीं कितना क्या कुछ स्कोर आया है। भैया नेगेटिव मार्किंग में इतना नहीं आता, और जहाँ पर क्वालिफाई नेचर का हो जाता है ना, वहाँ पर बहुत सारे बच्चे, मैंने पहले भी बताया था कि क्वालिफाई की वजह से बहुत सारे बच्चे रह जाएँगे। तो देखो मेरा स्कोर जो जेनुअल होता है, जो रियल होता है, वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। और कभी भी किसी भी टाइप की अगर मुझे ये लगता है कि जो चीज़ मैं सच नहीं बता पाऊँगी तो वो चीज़ मैं शेयर करती ही नहीं हूँ, ठीक है। तो जो बातें आप तक पहुँचती हैं, जो बातें मेरे थ्रू अभी तक गई हैं, वो सभी के सभी बिल्कुल जेन्युइन है। और हर एक चीज़ में, हर एक उसमें मुझे कोई ये नहीं होता भी कोई कई कहते हैं कि भाई रियल स्कोर नहीं बताना चाहिए, इससे क्या होती है, इमेज डाउन होती है। जी नहीं, इमेज डाउन कैसे होगी भाई, इतनी सारी मेहनत की है तब जाके यहाँ पर पहुँचे हैं, ठीक है। अगर मैं 110 बता दूँगी तो उससे क्या मेरी इमेज बढ़ जाएगी? जी नहीं, ठीक है। इमेज का कोई मतलब नहीं है। फिर कल को रिजल्ट आएगा, फिर बच्चे पूछेंगे मैम कैसे रह गया, तो क्या जवाब होगा, ठीक है। तो देखते हैं अब फाइनल कट ऑफ कहाँ तक जाती है। उम्मीद बिल्कुल पॉजिटिव है भाई, हो तो जाना चाहिए, बाकी वही है आ, कितना क्या कुछ हो पाया, क्योंकि कई सारे बच्चे यही कह रहे थे। वैसे तो स्कोर काफ़ी अच्छा है, जिसने भी बताया सभी कह रहे हैं कि भाई 90 तक ही जानी चाहिए मैक्सिमम, बट ये है कि कई जगह पेपर आउट हुआ है, वो सिस्टम अलग है, नहीं तो क्योंकि कई सारे बच्चे, बहुत बच्चे जो है क्वालिफाई की वजह से ही रह गए, जिनके बहुत अच्छे अच्छे, हम ये नहीं कहते भाई हम इंटेलिजेंट हैं, जी नहीं, बहुत सारे बच्चे जो है अच्छा स्कोर सब्जेक्ट में गेन किया लेकिन इंग्लिश की वजह से रह गए, ठीक है। तो इसीलिए आपको हमने पहले भी बताया था भाई क्वालिफाई नेचर का ये मत मानना कि चार मार्क्स ऐसे ही आ जाएँगे, और कुछ ये एक दो क्वेश्चन ऐसे डाल दिए जिसकी वजह से जो है बच्चों को, क्योंकि ये आर्टिकल वाला भी कहीं ना कहीं ठीक ही था, और उसके साथ साथ एक ही लाइन अप वाला क्वेश्चन मुझे तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर है भाई ये ठीक ही था, ठीक है, क्योंकि लाइन अप तो नहीं होना चाहिए था, उसका आंसर डिसमिस ही होना चाहिए। तो अगर बच्चे ऑब्जेक्शन लगाएँगे और जिन बच्चों ने ये ठीक कर रखा है तो कुछ बच्चे और क्वालिफाई होंगे, कुछ बच्चे और निकलेंगे, ठीक है। तो क्योंकि जो फाइनल आंसर की है, रिवाइज्ड आंसर की वो आती तो नहीं है, लेकिन जो मार्क्स आते हैं वो रिवाइज्ड आंसर की के उससे आते हैं। तो देखो हमें तो <laughs> कहीं यही है कि मैम आपका क्या आते, देखो मेरे मेरे को तो यही है भाई, अच्छी बात है अगर कोई और बच्चा एंट्री करे, ठीक है, जितने बच्चों का सिलेक्शन हो उतना ही बेस्ट है। लेकिन ये है कि अगर उन दो क्वेश्चंस को अगर माना जाता है तो भाई इंग्लिश में एट मार्क्स आ जाएँगे, वरना फाइव तो हैं ही, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग वो दो तो गए, उसके साथ साथ पॉइंट फाइव ज़ीरो को भी लेके गए, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल जो बच्चे रह गए वही किसी वजह से, ठीक है, क्योंकि ज़रूरी नहीं होता आपने मेहनत करी हो उतना आप रिजल्ट पा ले पाओ, ठीक है। कई बार बहुत सारी जो है सिचुएशन मैटर करती हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि आपको आते हैं लेकिन किसी न किसी वजह से रह जाते हैं, क्योंकि इस चीज़ को सिर्फ वही फील कर सकता है जिसने इसको एक्सपीरियंस किया हो, ठीक है। तो मैं अच्छे से इसको फील कर सकती हूँ। जो बच्चे ये कहते हैं कि मैम हमने बहुत अच्छी तैयारी की थी लेकिन उतने मार्क्स नहीं आ पाए, तो नेक्स्ट टाइम जो जो आपने गलती की है उन चीज़ों को ज़रूर ध्यान में रखिएगा। अगर आपका स्कोर, आप जनरल कैटेगरी से हो भाई, और अगर आपका सेवेंटी से कम है तो बहुत ही रेयर चांस है, ठीक है। और जो सेवेंटी प्लस हैं भाई, सेवेंटी से एट्टी तक या एट्टी फाइव तक, वो कहीं ना कहीं डेंजर जोन में है। लेकिन नाइन्टी प्लस वाले सेफ जोन में अपने आप को मान सकते हैं, क्योंकि जो अभी तक स्कोर का पता चला है और जो बच्चे बार बार यही जिनका स्कोर 102, 105, 108 इस तरह से बताया जा रहा था, बहुत सारे बच्चे जो है इंग्लिश की वजह से रह गए और कुछ ये जो दो मार्क्स की वजह से भाई रहे हैं। तो जिन बच्चों ने चैलेंज किया है उसको ज़रूर हंड्रेड परसेंट एक्सेप्ट किया जाएगा, और जिन बच्चों ने राइट आंसर किया है ऐसा नहीं है कि वो रह जाएंगे, जी नहीं, जो आपका फाइनल रिजल्ट आएगा वो इनको मिला कर आएगा, ठीक है। तो देखते हैं कि भाई मेरिट लिस्ट कहाँ तक जाती है। और हाँ, कई सारे बच्चों के जो कमेंट आते हैं, कहते हैं कि मैम आप जवाब नहीं देते, तो देखो मैं हर बार आपको यही कहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आप कितनी मानते हो, ठीक है। फिर भी हमें जितना पॉसिबल हो पाता है उतना ही हम कोशिश करते हैं आपके जो कमेंट हैं उनके जवाब देने के। तो आप भी प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और जो भी आपको अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कीजिए, आपकी कोई क्वेरी है कमेंट कीजिए। हम हमेशा आपकी जो प्रॉब्लम है जितनी हो सकती है उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। और आपको क्या लगता है भाई मार्क्स कैसे हैं ये भी ज़रूर बताइएगा, और इसके साथ साथ आपका सब्जेक्ट क्या है वो भी बताइएगा। और हाँ, कई सारे बच्चे सब्जेक्ट पूछ रहे थे, तो जो बच्चे मेरे साथ पढ़ते हैं भाई उनको तो पता ही है कॉमर्स है, और जो नए बच्चे जुड़े हैं तो मेरा सब्जेक्ट कॉमर्स है, पीजीटी कॉमर्स, ठीक है, जनरल कैटेगरी से हैं, ठीक है। तो जनरल कैटेगरी से हैं इस वजह से शायद थोड़े से ज़्यादा मार्क्स चाहिए हमें। और एस सी एस टी के जो है सेवेंटी प्लस स्कोर है बहुत ही बेस्ट है, उनका हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। जो बच्चे ये कह रहे थे ना कि एस सी कैटेगरी से एम एम सेवेंटी ही आ पाए, सेवेंटी फाइव जी नहीं, उनका बेस्ट स्कोर है, उनका हो जाएगा। जनरल वालों को थोड़ा सा डाउट रहता है भाई, उनकी लिस्ट थोड़ी सी हाई जाती है, एस सी एस टी की बहुत ही ज़्यादा कम जाती है, ठीक है। तो आपके जो क्वेरी थी, बार बार क्वेश्चन पूछ रहे थे, तो जैसे ही टाइम मिला आपकी ये क्वेरी भी, क्योंकि मेरे पास क्वेश्चन पेपर नहीं था तो ओ एम आर के साथ मैच करके अभी अभी बनाई है, बताई हैं भाई इतने स्कोर बने हैं, ठीक है। पहले नाइन्टी नाइन पॉइंट कुछ बन रहे थे, अब हंड्रेड बन रहे हैं, तो कैसा स्कोर है बता देना भाई। और जैसे ही रिजल्ट आएगा, जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी आपके साथ ज़रूर शेयर की जाएगी। So thank you so much. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा क्योंकि यही हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। और वीडियो अच्छी लगी तो अच्छा सा कमेंट ज़रूर छोड़िएगा। Thank you.